नमस्कार स्टूडेंट्स, समाजशास्त्र की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे सामाजिक समूह। हम चर्चा कर रहे थे समाजशास्त्र की प्राथमिक अवधारणाएँ। इसमें हम जानेंगे सामाजिक समूह। जैसे हम सब जानते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और वह हमेशा से ही समाज में रहता है। मनुष्य के जीवन में समाज की एक या समूह की अत्यंत महत्वपूर्ण वास्तविकता है। वह मनुष्य जीवन से लेकर के मृत्यु पर्यंत तक न केवल अनेक प्रकार के सामाजिक समूह में रहता है, बल्कि निरंतर वह अलग अलग समूहों का निर्माण भी करता रहता है। मनुष्य समूह के माध्यम से ही अपनी विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं को पूर्ण करता है। समूह के माध्यम से ही अगर हम ये माने कि समूह को हटा दिया जाए तो व्यक्ति का कोई अपना अस्तित्व नहीं बचता है। समूह है तो ही व्यक्ति का अस्तित्व है, क्योंकि अनेक प्रकार की व्यक्ति की आवश्यकताएँ होती हैं, उन सभी आवश्यकताओं को वह कहीं ना कहीं समूह के माध्यम से ही वह पूर्ण कर सकता है। बिना समूह के हम व्यक्ति की कोई भी कल्पना नहीं कर सकते। विभिन्न समूह के माध्यम से ही व्यक्ति का समाजीकरण होता है और समाजीकरण के द्वारा ही उसके व्यक्तित्व का विकास होता है। समूह हमें आदिम से आदिम समाजों में भी और यहाँ तक कि हम कुछ पशुओं में भी हम समूह को रूप में देख सकते हैं। समूह के माध्यम से व्यक्ति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अपने विचारों को, अपने अनुभवों को, अपनी प्रथाओं, परंपराओं आदि को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक समूह के द्वारा ही हस्तांतरित करता है। साधारणतः समूह शब्द का प्रयोग कुछ व्यक्तियों के संगठन के लिए किया जाता है, जिसके अंतर्गत परिवार, भीड़, सामाजिक समूह है, सामाजिक वर्ग, धार्मिक वर्ग, राजनीतिक वर्ग, आर्थिक संस्थाएँ, व्यवसायिक वर्ग, विभिन्न जातियाँ, प्रजातियाँ आदि सभी सामाजिक समूह के अंतर्गत आते हैं। अब हम जानेंगे सामाजिक समूह का अर्थ एवं परिभाषा। तो सामाजिक समूह एक ऐसे व्यक्तियों का संग्रह है जिनके बीच किसी न किसी प्रकार का संबंध पाया जाता है। समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से जब दो या दो से अधिक व्यक्ति किन्हीं सामान्य उद्देश्यों के लिए एक दूसरे से संबंध स्थापित करते हैं और एक दूसरे को प्रभावित होते हैं, वह एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो ऐसे व्यक्तियों के हम संग्रह को सामाजिक समूह के अंतर्गत मानते हैं या सामाजिक समूह कहते हैं। इसको अगर हम शाब्दिक दृष्टि से देखें तो सामाजिक और दूसरा समूह है। सामाजिक का अर्थ होता है सामाजिक संबंध समाज से संबंधित, और वहीं समूह का अर्थ होता है दो या दो से अधिक, उनके दो या दो से अधिक व्यक्ति जब एकत्रित होते हैं तो वही सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। और उसको सामाजिक कब कहते हैं? जब समाज से संबंधित होता है। इस प्रकार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के संगठन को सामाजिक समूह कहते हैं। समाजशास्त्र में समूह से आशय दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मात्र संग्रह होने से नहीं है, बल्कि यानी कि बल्कि मैकाइवर एवं पेज का कहना है कि समूह से यहाँ पर समूह से हमारा तात्पर्य या आशय व्यक्तियों के किसी भी ऐसे संग्रह से है जो दो, एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंधों से बंधे होते हैं और इस प्रकार उस समूह में कम से कम दो या दो से अधिक व्यक्ति पाए जाते हैं तो वो एक दूसरे के साथ संबंधों का निर्माण करते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि समूह से हमारा तात्पर्य व्यक्तियों के किसी ऐसे संग्रह से है जो एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। इसी प्रकार ओगबर्न ने कहा कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं, एक दूसरे पर अपना प्रभाव डालते हैं, एक दूसरे से प्रभावित होते हैं, तो वे एक समूह का निर्माण करते हैं और इस प्रकार से बनने वाले समूह को हम सामाजिक समूह कहते हैं। हैरी एम जॉनसन ने कहा कि समूह के निर्माण के लिए व्यक्तियों में आपसी सहयोग को आवश्यक मानते हैं। इसी प्रकार मर्टन ने कहा कि समूह के लिए, किसी भी समूह के निर्माण के लिए तीन बातें होना अत्यावश्यक हैं। पहला, इसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति होने चाहिए। दूसरा, इनमें सामाजिक संबंध पाया जाना चाहिए। ये संबंध व्यक्तियों के बार बार अंतःक्रिया से बनता है। जब व्यक्तियों के मध्य बार बार अंतःक्रिया होगी, यानी कि वह जो एक दूसरे को समझेंगे, एक दूसरे को प्रभावित करेंगे और एक दूसरे से भी प्रभावित होंगे, तो उनके मध्य अंतःक्रिया, ये सब संभव है अंतःक्रिया के द्वारा। और जब अंतःक्रिया होगी तो उस अंतःक्रिया के फलस्वरूप बनने वाले संबंध ही सामाजिक संबंध होंगे। तो सामाजिक समूह के निर्माण के लिए आवश्यकता है सामाजिक संबंधों का पाया जाना। व्यक्ति के किसी समूह का सदस्य माने जाने के लिए ये आवश्यक है कि वह स्वयं अपने को किसी समूह विशेष का सदस्य समझे, उसके प्रति, उस व्यक्ति में, उस समूह के प्रति हम की भावना रखे और साथ ही ये भी आवश्यक है कि समूह के सदस्य अन्य सदस्य या दूसरे समूह के सदस्य भी उसे उस समूह का सदस्य समझें। ये किसी भी समूह निर्माण के लिए एक अत्यावश्यक शर्त मानी किसने? मर्टन ने। अब हम पढ़ेंगे सामाजिक समूह की परिभाषाएँ। अलग अलग समाजशास्त्री ने अलग अलग तरीके से दी है। तो ओगबर्न और निमकोफ के अनुसार जब दो या दो से अधिक व्यक्ति एक साथ मिलकर रहें और एक दूसरे पर प्रभाव डालने लगे तो हम कहते हैं कि उन्होंने समूह का निर्माण कर लिया है। इसी प्रकार मैकाइवर और पेज ने कहा कि समूह से हमारा तात्पर्य मनुष्यों के किसी भी ऐसे संग्रह से है जो सामाजिक संबंधों द्वारा एक दूसरे से बंधे होते हैं। इसी प्रकार शेरिफ एवं शेरिफ ने कहा कि समूह एक सामाजिक इकाई है जिसका निर्माण ऐसे व्यक्तियों से होता है जिनके बीच कम या अधिक मात्रा में निश्चित स्थिति एवं कार्य निष्पादन के कार्य विषयक संबंध पाए जाते हैं। बोगार्ट्स ने कहा कि समूह किसी वस्तु की इकाइयों की संख्या है जो एक दूसरे के निकट स्थित है। फेयरचाइल्ड ने कहा कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों का संग्रह समूह है जिनके बीच स्थापित मनोवैज्ञानिक अंतःक्रिया प्रतिमान होता है, जो उसके सदस्यों के द्वारा तथा सामान्यतया दूसरों के द्वारा भी उसके विभिन्न विशिष्ट सामूहिक व्यवहार के कारण एवं संधि के रूप में स्वीकृत किया जाता है। केटल ने कहा कि समूह उन जमात को कहते हैं जिनमें प्रत्येक व्यक्ति को कुछ आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सभी सदस्यों का सहयोग लिया जाए। ग्रीन के अनुसार समूह की परिभाषा समूह व्यक्तियों का एक ऐसा संग्रह है जो स्थायी है, जिसके एक या अधिक सामान्य हित पाए जाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बोगार्ट्स के अनुसार एक सामाजिक समूह दो या दो से अधिक व्यक्तियों की एक ऐसी संस्था को कहते हैं जिनका ध्यान कुछ सामान्य उद्देश्यों पे हो और जो एक दूसरे को प्रेरणा दे, जिनमें भक्ति हो और सामान्य क्रियाओं में सम्मिलित हो। अतः स्पष्ट है कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति पारस्परिक रूप से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं और तथा किन्हीं सामान्य हितों के लिए एक दूसरे के साथ अर्थपूर्ण अंतःक्रिया के द्वारा सामाजिक संबंधों को स्थापित करते हैं तो इससे एक हम समूह का निर्माण होता है और इसके द्वारा बनने वाले समूहों को सामाजिक समूह कहा जाता है। अब आगे वाले अध्याय में हम जानेंगे सामाजिक समूह की विशेषताएँ। धन्यवाद।